शहर के प्रतिष्टित बी एम शाह हॉस्पिटल में स्वास्त परिक्षन शिविर लगाया गया अस्पताल के चिकित्सा को द्वारा यहां पर नीशुल्क उपचार किया गया वहीं उचित परामर्स दिये गए साथ ही छूट प्रदान की गई शहर के प्रतिष्टित हॉस्पिटल बी एम शाह हॉस्पिटल में नीशुल्क स्वास्त परिक्षन शिविर लगाया गया है 10 सितंबर से 17 सितंबर तक चलने वाले इस स्वास्त शिविर में उरोलोजी एवं नेफ्रोलोजी की नीशुल्क जाज की जारे है इस शीवीर में 36 गर राज्जी की प्रसिद यूरोलोजिस्ट एवं नेफ्रोलोजिस्ट जिकित्सक अपनी सेवाएं दे रहे हैं रोजाना पहुँच रहे मरीज जहां अपने निशिल्क जाज करवा रहे हैं उचित परामर्ष के साथ दवाईयां भी यहां पर ले रहे हैं साथ यहां किड्नी संबंधी मरीजों को उचित परामर्ष भी दिया जा रहा है शीवीर को लेकर अस्पतार प्रबंधन द्वारा इस तरह की जानकारी निउस्टिम को दी गई है जी हमारे ऑस्पिटल में 10 से 17 तारिक तक निशिल्क शीवीर है डॉक्टर एस्टिवारी एंड डॉक्टर विजे बच्छानी के द्वारा हॉस्पिटल ये दो परामर्ष डॉक्टरों को निशिल्क रखा गया है जिसमें बीपी शुगर फ्री है निशिल्क है तथा डालिसिस हमारे जो 50 रेजिस्ट्रेशन पहले आएंगे उनको पूरा मुफ्त में डालिसिस की सेवाई दी जाएंगी जैसे बीजे बच्छानी द्वारा किड्नी का क्रेटनिन का बढ़ना पेशाप के रास्ते में रुकावट एवन जलन आना पेशाप के रास्ते से रक्त आना सांस का फुलना हाई ब्लड प्रिशर होना ये डॉक्टर बीजे बच्छानी द्वारा निशिल्क देखा जाएग यह हमारे नेफरोलोजिस्ट है, डॉक्टर एस्टिवारी, यूरोलोजिस्ट जो हमारे हैं, मुत्र रोग विशिशग्य, गुर्दे, पत्री का इलाज, पोस्टेट की समस्या, कैंसर का संपूर्ण इलाज, किड्नी, पोस्टेट, मुत्र थैली या अंड कोस्ट में सूजन, सभी समन्दी समस्याओं को हमारे यूरोलोजिस्ट डॉक्टर एस्टिवारी निशुल्क में परामश्ट देंगे, तथा हमारे फिर से मैं आपको बताना चाहूंगा, हमारे जो प्री रिजिस्टिशन आएंगे, पचास, उसमें डाजिस्ट निशुल्क रहेगा, जिस तरह जाचों में बीपी शुगर फ्री रहेगा, एवं कुछ डॉक्टर के द्वारा जाच के लिए, जाचों के लिए 30 पतिशत की छूट रहेगी, अगर किसी डॉक्टर द्वारा सरजरी कोई प्लान होता है, तो उसमें 25 पतिशत की छूट रहेगी, बीम शाह हॉस्पिटल में, मैं चाहूंगा कि जादा से जादा पबलिक यहां संख्या में आए और निशुलक शिविर का लाब उठाए। इन सब बिमारियों का सरजरी का भी प्रावदान है और वह काफी उचित डिसकाउंट प्रेट पर किया जा रहा है इलाज। गुर्दे रोगों में जैसे डायबेट के रोग गुर्दा खराब होने का कर्मूर कारण रहता है डायबेटीस, ब्लेट पिशर, कुछ अनुवांशिक बिमारियां, किड्नी, स्टोन, प्रोस्टेट की बिमारी, बार बार गुर्दों में या पेशाप में इंफेक्शन होन इन मरीजों को समय समय पर गुर्दों से संबंदी चांच करवाते हैं रहना चाहिए, गुर्दों के बिमारी के कामन सक्षन रहते हैं कि पेशाप की मात्रा कम बनना, या पेशाप रात को बार बार बनना, भूख कम लगना, शरीर में सूजन आना, ब्लेट पिशर अनकंट् इस्पेशली डायवेटिक पेशेंस में जब शुगर की दवायों की जरुवत कम होने लगती है, जब शुगर अपने आप नॉर्मल होने लगता है, तो ये एक इंडिकेशन होता है कि उनको गुर्दों के चांच करवाना चाहिए, और बहुत सारी बिमारियां जो रहती हैं गुर्दों की वो दीरे दीरे शरीर में अंदर ही अंदर बढ़ती हैं, और यूजरी जब तक बहुत एडवांस स्टेश तक गुर्दों कमजोर नहीं हो जाते हैं, उसके बाद ही इसका पता चलता है, तो हाई रिस्क पेशेंटों में, इस्पिशली डायवेटिक, हाइपर जिनकी फैबली में किड्नी की बिमारियां हैं, उनको समय समय पर गुर्दों की जाच कराना चाहिए, ताकि हम आगे जाकर उनको डायलेसिस से या ट्रांस्प्लांट से बचाया जा सके, बता दे संबंदित बिमारियों का परामर्ष के साथ बीपी शुगर पुर्णता यहा आएवे मरीजों की सरजेरी की आविशकता होने पर यहाँ पर 25 प्रतिशत की चूट अस्पतार प्रबंधन के द्वारा दी गई है Grand ECN News के लिए हर्श सोने के साथ शाहिन खान की रिपोर्ट